देखो भाई यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एक पॉइंट है k, फिर 2k माइनस वन और 2k plus one are three consecutive terms. Consecutive मतलब ये लगातार हैं AP के अंदर, ठीक है। The value of k, तो k की वैल्यू फाइंड करनी है, बिल्कुल सिंपल सा question है। कंसेक्यूटिव है तो देखो इसको हम पहली टर्म मान लें और इसको दूसरी मान लें और इसको तीसरी मान लें, तो दो टर्म्स के बीच में डिफरेंस इक्वल होता है। इसमें से इसमें सेकंड में से फर्स्ट को माइनस करेंगे तो डिस्टेंस आएगा, वही डिस्टेंस इक्वल होगा तीसरी में से दूसरी को माइनस करेंगे, यानी जो हमारा कॉमन डिफरेंस है वो आ जाएगा दो टर्म में से। जब हम एक टर्म में से दूसरी टर्म को क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो हमारा कॉमन डिफरेंस आ जाता है। तो करते हैं हम, पहले मैं सेकंड टर्म में से फर्स्ट को माइनस करता हूँ, यानी 2k माइनस वन और माइनस कर दिया k, और इक्वल रखूँगा थर्ड में से सेकंड को माइनस करूँगा, 2k प्लस वन और minus two k minus one, two k minus k minus one equal to two k plus one minus two k minus minus plus one. अब टू के में से के गया तो इधर बच गया के माइनस वन, और इधर टू के से टू के कट गया, वन और वन टू हो गया आपका, और इधर हो गया के और ये वन जाएगा उधर, यानी टू माइनस वन उधर जाएगा तो प्लस वन हो जाएगा। के की वैल्यू क्या आ गई आपकी थ्री। इस तरह का कोई भी question आए तो आपको ऐसे ही सॉल्व करना है। तो आशा करता हूँ question आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें।